दोस्तो आज के समय में गोरा रंख पाना हर वेक्ती चाहता है हम अपने चेरे को गोरा और सुन्दर बनाने के लिए कई प्रकार के बजार में उपलब्द ब्यूट्व प्रवड़क्टों का इस्तमाल करते हैं लेकिन इन सभी के इस्तमाल के बाद भी जब हमारे सामदों के पढ़ान नहीं आता है तो हम काफी निरास हो जाते हैं आयम आपको एक ऐसा घरोलो नुस्का बताने जाना है जिसको अपनाने के बाद आप चाह लड़का हो या लड़की सभी के चेरे को गोरा वरादेगा और एक चमकदा तुचा प्राथ होगी आये दोस्तों जानते हैं कौन सा घरोलो नुस्का है जिसको अपनाने से आप चमकदार खूप सुरत तुचा पा सकते हैं और इन घरोली उपायों से आपको कोई भी साइड बैक नहीं होता है क्योंकि यह पूरी तैसे आयरवेदिक होते हैं तो दोस्तों इसमें आपको सबसे पहले खाली बावल की जरुक पड़ेगी इस खाली बावल में आपको सबसे पहले जोची लेनी है वह दोस्तों बेशन आपको यहाँ पर इसमें एक चमच बेशन जो है एड़ करना है दोस्तों बेशन का उप्यूग काफी सदियों से केहरा है यह हमारे चेरे का रंग साफ करता है और उसे मुलाय मनाता है बेशन तुचा पर स्क्रब की तरह काम करता है यह हमारे रोंचिद्रों कुलता है और च दोस्तो धही, आपको इसमेंमि एक चंस्य धही एट करना हैν फिर आपको दोस्तो इन दोनो चीहों को अच्छे से mix करना है धही भी हमारे चेरे पर facial mask की तरह काम करता है यह हमारे चेरे से गंदगी और ऑद्धूल मिट्टी को भान निकालता है साती धेगी मदद से मीर्ट तुछा वेहों घ्लो आता है दूस्तो इस तरीके से यह आपका अच्छे से मिक्स होके त्यार हो जाईगा अब दूस्तो इस पेश्ट को जो आपको लेकर अपनी उंगलिंग योँ से तरीके से लेना है और फिर अपने चेरे के उपर इसे गोल गोल आपको जो 2-3 मिनटे तक अपने चेरे पर इसकी मसाज करनी है इस तरीके से दोस्तो मसाज करने के बाद मैं आपको इसे 10 मिनट के लिए अपने चेरे पर लगा हुआ छोड़ देना है 10 मिनिट के बाद मैं आपको इसे साधा पानी से दोकर साफ कर देना है दोस्तो इस उपाया को आप हपते में एक बार करें एक बार करने से आपका चेरा पहले से काफी गोरा चमतदार और सुन्दर बनेगा दोस्तो उम्मित करता हूँ आपको वीडियो काफी अच्छा लाओगा काफी आसान नुस्का है और बहुती असरदार भी है तो आप इस नुस्के को जरू टाय करें साथी वीडियो को ज़्यादा अपने दोस्तों सेर करें वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें जिससे के नएने वीडियो नएनी जानकार यह आप तक पहुंचती रहे मैं आपके लिए फिल लाए हूँ कोछ ऐसा वीडियो तब तक के लिए दोस्तों बाई बाई